Hello friends, once again welcome to our academy. सबसे पहले तो मैं आप लोग से क्षमा माँगता हूँ कि कुछ दिन वीडियो आपका जो है नहीं जा पाया, कुछ प्रॉब्लम के कारण से मैं आपको वीडियो नहीं बना कर दे पाया, इसके लिए मैं आप लोग से क्षमा माँगता हूँ। और फिर से जो है हमारा जो भी टारगेट है उस टारगेट को हम लोग कंप्लीट कर उसी शिद्दत से, उसी जोश और जुनून के साथ आगे बढ़ने हैं। हम लोग नरेशंस के बारे में बात कर रहे थे। नरेशंस का हम लोग चार पार्ट ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके थे। आज हम लोग पाँचवें पार्ट के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। ये जो हम आप आज जो हम लोग आज डिस्कशन करने जा रहे हैं my dear friends, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से बच्चे अक्सर क्वेश्चंस बनाने में गलती कर जाते हैं, तो इस चीज़ को बड़ा ही ध्यान से समझिएगा और अच्छी तरह से चीज़ों को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिएगा। देखिए, जब हम लोग बात करते हैं नरेशन में, तो नरेशन में हम लोग देखते हैं कि एक हमारा स्पीकर होता है, एक हमारा लिसनर होता है। एक हमारा स्पीकर होता है, एक हमारा लिसनर होता है। मैं स्पीकर को यहाँ पर एस से डिनोट करूँगा my dear friends, और लिसनर को मैं यहाँ पर एल से डिनोट करूँगा। एक हमारा स्पीकर होता है और एक हमारा क्या होता है, लिसनर होता है। एक स्पीकर होता है और एक लिसनर होता है। मैंने आपको बताया है स्पीकर लिसनर का कंसेप्ट बताया है। तो आप जानते हो कि जब स्पीकर और लिसनर, स्पीकर और लिसनर दोनों मिलकर, ध्यान से समझिएगा, स्पीकर और लिसनर कोई काम को दोनों मिलकर, यानी कि किसी भी काम को करने में स्पीकर का और लिसनर का दोनों का अगर उस काम करने में इन्वॉल्वमेंट हो, दोनों का उस काम करने में अगर इन्वॉल्वमेंट हो, तो उस स्थिति में हम लोग क्या करते हैं कि आपको यहाँ पर जो है जब दोनों का दोनों जो है एक दूसरे क्या करेंगे, उस काम को करने में इन्वॉल्व रहेंगे, तो हमारे पास जो आई और जो वी मिलता है रिपोर्टिंग, रिपोर्टेड स्पीच में लिखा हुआ, आई और वी जो मिलता है रिपोर्टेड स्पीच में लिखा हुआ, उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको हम लोग चेंज नहीं करेंगे, वी को हम लोग वी में ही रखेंगे। फिर से समझिएगा एक बार कि अगर किसी भी काम को करने में स्पीकर और साथ में लिसनर दोनों का अगर इन्वॉल्वमेंट होता है, तो उस स्थिति में हमें वहाँ पर रिपोर्टिंग वर्ब में क्या, रिपोर्टेड स्पीच में क्या लिखा हुआ मिलता है, आई और वी लिखा हुआ मिलता है। तो उस स्थिति में हम लोग क्या करते हैं कि वहाँ पर अगर दोनों का इन्वॉल्वमेंट है तो उस स्थिति में हम लोग वी को चेंज नहीं करेंगे, वी को वी में ही रखेंगे। पहली बात, ये हमारी फर्स्ट बात हुई। सेकेंड बात करें हम लोग इसमें कि अगर हमारा स्पीकर और लिसनर स्पीकर और लिसनर का कोई भी इन्वॉल्वमेंट ना हो, स्पीकर और लिसनर का हमारा कोई भी इन्वॉल्वमेंट ना हो उस काम को करने में। स्पीकर और लिसनर का एक साथ किसी भी काम करने में इन्वॉल्वमेंट नहीं है। यहाँ पर स्पीकर और लिसनर का दोनों को एक साथ करने में इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन यहाँ पर स्पीकर और लिसनर का काम करने में एक साथ इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो अगर एक साथ इन्वॉल्वमेंट नहीं रहेगा my dear friends, तो इस वी को हम लोग क्या चीज़ में चेंज करेंगे, यहाँ पर दे में चेंज करेंगे। अब इस चीज़ को हम लोग क्वेश्चन के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। अब बच्चे इसमें हमेशा फंस जाते हैं और गलती करके चले आते हैं। चलिए यहाँ पर लिखा हुआ है my friend said to me. यहाँ देख रहे हो my friend है, my friend आपका एक स्पीकर हो गया, मी जो है एक आपका लिसनर हो गया। यानी कि दोस्त, आपका दोस्त जो है आपसे कहता है, क्या कहता है यहाँ पर देखिए, we we have bought a new car. तो इस बात को आप समझने की कोशिश कीजिएगा my dear friends कि अगर मेरा फ्रेंड मुझसे ये बात कह रहा है कि we have bought a new car, तो इसका मतलब जो है ये वी जो यहाँ पर यूज किया गया है ये इस लिसनर के लिए तो यूज नहीं किया गया है, ये जो है एक्चुअली में ये फ्रेंड का कोई फैमिली हो सकता है। यानी कि इस काम में आप देख रहे हैं जो बाउट किया गया है न्यू कार, न्यू कार को बाउट करने में किसका है इन्वॉल्वमेंट, इसमें कंसिडरेशन किसका है, my friend का। My friend मुझसे बोल रहा है तो यानी कि मैं उसमें इन्वॉल्व नहीं हूँ, यानी लिसनर इसमें इन्वॉल्व नहीं है। तो अभी अभी देखिए कि लिसनर अगर इन्वॉल्व नहीं होता है तो हम लोग इस वी को क्या चीज़ में चेंज करते हैं, इस वी को हम लोग दे में चेंज करते हैं। क्योंकि वो मुझसे आके बोल रहा है कि my, my friend said to me we have bought a new car, तो इस स्थिति में यहाँ पर जो है आपका में लिसनर का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इस फ्रेंड का कोई फैमिली मेंबर होगा, उन दोनों ने मिलके इस कार को खरीदा होगा, that's why यहाँ पर वी को हम लोगों ने चेंज किया दे में। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है my brother said to me we, फिर से यहाँ पर वी आया, we will go to Delhi next week. अब यहाँ पर देखिए आपका भाई आपसे आके ये बात बोल रहा है कि हम लोग अगले सप्ताह दिल्ली जाएँगे, तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो हमारा स्पीकर है, ये जो हमारा लिसनर है, दिल्ली जाने का काम जो है ये दोनों साथ-साथ करेंगे, यानी कि इस काम को करने में दोनों का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है। और जब दोनों का इन्वॉल्वमेंट होगा तो हम क्या करेंगे, इस वी को हम चेंज ना करके वी को हम लोग वी में ही रखेंगे, क्योंकि यहाँ पर स्पीकर और लिसनर दोनों को इस काम में इन्वॉल्वमेंट है, that's why यहाँ पर we change नहीं किया जाएगा। अगर my friend के जगह, my brother के जगह पर my friend भी यहाँ पर रहेगा तो भी यहाँ पर क्या होगा, वी ही होगा, ठीक है ना, क्योंकि वो दोनों का इन्वॉल्वमेंट वहां पर हो रहा है।
नेक्स्ट देखिए कंसिडरेशन अगर आप समझ गए इस क्वेश्चंस में तो आपको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यानी कि यहाँ पर क्या हो गया, दिल्ली जाने का काम एक उसका ब्रदर कर रहा है और उसका साथ में कौन है, मी, वो भी कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस देखिएगा, लिखा हुआ है the boss said to me we can not let the company target miss. अब एक बात समझिएगा my dear friends, फिर से यहाँ पर वी है। अब एक बात आपको मैं समझाना चाहूंगा कि आपको पता है कि जो कंपनी का जो टारगेट होता है वो कॉमन टारगेट होता है आपके बॉस के लिए और वो एम्प्लॉय के लिए भी। तो मान लो एम्प्लॉय में मी है, तो अगर आपका कॉमन टारगेट है, यानी कि उस टारगेट को अचीव करना दोनों को जरूरी है, यानी कि उसमें इन्वॉल्वमेंट बॉस का भी होगा और एम्प्लॉय का भी होगा। तो जब दोनों का जब इन्वॉल्वमेंट होगा तो डेफिनेटली जो कंपनी के जो टारगेट को जो हम लोग जो अचीव करेंगे, ये जो अचीव करेंगे टारगेट को, वो टारगेट में इन्वॉल्वमेंट अचीव, अचीव करने में उस टारगेट को दोनों का होगा। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर वी को हम लोग चेंज नहीं करेंगे, वी हमारा वी ही रह जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा और the mock says. अब यहाँ पर लिसनर नाम का कोई चीज यहाँ पर नहीं है, तब पर भी इस चीज को आप समझने की कोशिश कीजिएगा। तो monk says we all are sinners, we all are sinners मानी हम सब पापी हैं। तो एक बात अगर आप एक बात सोच के देखें तो हमने एज ए ह्यूमन बींग्स कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गलतियां की होगी। तो जब कुछ ना कुछ गलतियां की होगी तो एक्चुअली में ये जो वी जो यूज किया गया है my dear friends, ये वी जो है एक्चुअली में जनरल रूप में यूज किया गया, यानी कि सभी के लिए यूज किया, यानी कि इसमें इन्वॉल्वमेंट सभी का है। समझ रहे हैं, कोई एक सीनर्स की बात नहीं किया जा रहा, we all are sinners, यानी कि हम लोग सभी पापी हैं। It means हम लोग कहीं ना कहीं अपने लाइफ के किसी न किसी मोमेंट पे हम लोगों ने गलती किया होगा। तो that's why आप यहाँ कह सकते हैं, यहाँ पर हम लोग वी को चेंज ना करके वी को वी ही रखेंगे। ठीक है, अब आगे समझिएगा। The old man says, the old man says we deserve due regards for our grey age. यहां पर भी लिसनर नहीं है। अब ये बात समझिएगा, ग्रे एज का मतलब क्या होता है? ग्रे एज का मतलब एक मतलब तो होता है एक्सपीरियंस, एक मतलब होता है ग्रे एज का मतलब होता है एक्सपीरियंस, एक होता है ओल्ड एज, बुढ़ापा जिसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है, अब समझिएगा कि ओल्ड मैन हर एक, जैसे हर एक किसी का, जैसे कि एक बुढ़ापा एक अवस्था है, जवानी एक अवस्था है, बचपन एक अवस्था है। तो यहां पर जो ओल्ड मैन ने कहा है कि we deserve due regards for our grey age, यानी कि हम अपने एज वालों के लिए मुझे क्या चाहिए, रिगार्ड्स यानी रिस्पेक्ट चाहिए।
तो ये सिर्फ अपने एज के बारे में बोला ना, अपने एज के लोगों के बारे में बात किया। यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट सभी का नहीं है, बाल अवस्था होगा या हमारा युवा अवस्था हो गया तो उसके लिए तो इन्वॉल्वमेंट नहीं है। यानी कि ये पर्टिकुलरली जो है यहाँ पर ये ओल्ड एज की बात किया गया है, तो इसलिए यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट सभी का नहीं है। इसका मतलब स्पीकर और लिसनर का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। इसका मतलब ये क्या चीज़ में चेंज होगा, ये दे में चेंज होगा और ये आवर काची में चेंज होगा, ये दियर में चेंज होगा, इसी का करस्पॉन्डिंग चेंज हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, the soldiers will say we will we will work for India. अब एक बात ध्यान में रखिएगा, सोल्जर तो देश के लिए काम कर ही रहे हैं, टीचर भी कर रहे हैं, आप लोग भी कर रहे हैं, माने हर एक तबका जो है किसी न किसी रूप में अपने देश के लिए काम कर रहा है। तो फिर से यहाँ पर क्या हो गया, वी सिर्फ सोल्जर के लिए नहीं किया गया, यहाँ पर सभी लोग जुट गए, टीचर, इंजीनियर, साइंटिस्ट, जो हमारे जो किसान भाई लोग हैं, है ना कि they are also playing a very important role. तो सर ये हमारा जो हो गया, यहाँ पर वी को हम लोग चेंज नहीं करेंगे, वी वी ही रहेगा। उसके बाद देखिएगा ध्यान से, द सोल्जर सेज, फिर से यहाँ पर the soldier says we want special rights in our service. अब ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर वी जो वर्ड यूज किया गया है my dear friends, यहाँ पर स्पेशल राइट्स की बात किया गया है। किसका स्पेशल राइट्स? उनके सर्विस में, यानी कि इस सोल्जर्स के सर्विस की बात किया गया, न टीचर्स का, न किसान का, न किसी और की बात किया गया, इनके स्पेशल राइट के बारे में बात किया गया है। तो इसका मतलब लिसनर का तो इन्वॉल्वमेंट नहीं है, पर्सनल एक तबके को उठा रहा है। इसलिए यहां पर क्या करेंगे, इस वी को चेंज करके क्या में लिखेंगे, दे में लिखेंगे, और फिर से यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारा, दियर बन जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, बहुत कंफ्यूजिंग है, आपको कंसिडरेशंस को अगर आप नहीं समझ पाए तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। इसलिए इस पार्ट को आप बार-बार देखें, इस पे क्वेश्चंस जो है बहुत आते हैं एग्जाम में, आपको बता देते हैं। उसके बाद यहां तक की बातें आपको समझ में आ गई होगी। आइए हम लोग एक दूसरे कंसेप्ट की ओर बढ़ते हैं। जैसा यहां पर देख रहे हैं, हम लोग बात कर रहे हैं my dear friends, चलिए ध्यान से समझिएगा इस बात को भी। शायद आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह से कलेक्टिव नाउन के बारे में जानते होंगे। कलेक्टिव नाउन, अच्छा कलेक्टिव नाउन क्या होता है पहले उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। कलेक्टिव नाउन जो होता है ग्रुप के बारे में बात करता है, सिमिलर ग्रुप की बात करता है, ठीक है। तो अगर ये ग्रुप की बात करता है my dear friends, तो इसमें दो बातें आती हैं। एक आता है डिवाइडेड सेंस, एक आता है डिवाइडेड सेंस और एक आता है यूनाइटेड सेंस। यूनाइटेड सेंस। अगर हम लोग डिवाइडेड सेंस की बात करें, ध्यान से समझिएगा, अगर हम लोग डिवाइडेड सेंस की बात करते हैं तो ये जो हमारा वी है, वी, अगर डिवाइडेड सेंस की बात होगी my dear friends तो इसको हम लोग दे में चेंज करेंगे, और अगर यूनाइटेड सेंस की बात होगा तो इसको हम लोग इट में चेंज करेंगे, ये आप ध्यान में रखिएगा। अगर डिवाइडेड सेंस की बात होगा तो we दे में चेंज होगा, क्योंकि हम लोग प्लूरल की बात करते हैं उसके साथ प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं, इसका मतलब सब्जेक्ट को भी प्लूरल कंसीडर किया जाता है। और यूनाइटेड सेंस में क्या होता है कि हम लोग सिंगुलर सब्जेक्ट मानते हैं, इसलिए सिंगुलर सब्जेक्ट मानते हैं, सिंगुलर वर्ब का यूज किया जाता है, इसलिए यहाँ पर इट का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब इसी सेंटेंस में देखिए लिखा हुआ the jury. The jury का मतलब क्या हो गया, ग्रुप ऑफ जजेज। ग्रुप ऑफ जजेस को हम लोग क्या बोलते हैं, जूरी बोलते हैं। अब यहां पर देखिए jury said we can not pass decree, यानी कि डिक्री का मतलब क्या होता है, जजमेंट। अगर एक चीज को यहां समझने की कोशिश कीजिए कि ये जो not word use किया गया है, मान लिया जाए हमारे पास हमारे पास ये जजेस का ग्रुप है, ठीक है, इन जजेस का ग्रुप में मान लिया जाए कि ये जज जो है एग्री है, ये जज एग्री है, ये एग्री नहीं है, ये एग्री नहीं है, ये एग्री नहीं, फिर से ये एग्री हो गया। तो आप ये चीज समझिए कि क्या इन सभी का जो सहमति है वो एक है कि डिवाइड है, अलग-अलग है। तो आप देख रहे होंगे कि इस not word के कारण यहां पर क्या हो गया, नहीं पास होने का मतलब क्या हो गया, जजमेंट नहीं पास हुआ, यानी कि ग्रुप ऑफ जजेस का जो ग्रुप था उसका जो जजमेंट नहीं पास होने का, सभी का जो डिसीजन था, सभी का जो स्पेक्ट था वो क्या था, अलग-अलग था। इसका मतलब यहां पर डिवाइडेड सेंस हुआ। क्या हुआ, डिवाइडेड सेंस हुआ। अब अगर ये डिवाइडेड सेंस हुआ तो उस स्थिति में आप क्या करोगे, यहां पर आप जो है दे का प्रयोग करोगे। किसका प्रयोग करोगे, दे का। अगर यही यहां पर नॉट अगर my dear friends हटा दिया जाए, समझते जाइएगा, अगर नॉट जैसे ही आप हटा देते हैं, इसका मतलब नॉट हटने का मतलब क्या हो गया, डिग्री पास हो गया। इसका मतलब इन सभी लोग का जजमेंट यानी इन सभी लोग का सहमति उसमें है। That's why यहां पर हम लोग क्या करेंगे, यहां पर अगर नॉट हट जाएगा तो यहां पर हम लोग ईट का प्रयोग करेंगे। यानी कि इस नॉट की वजह से आप देखिए क्वेश्चन किस तरह से घुमा दिया जाता है। नरेशंस में सिर्फ आप नरेशंस को चेंज करना जो आपको आ गया वही आप नहीं समझ सकते, क्योंकि आप कॉम्पिटेटिव लेवल पे तैयारी कर रहे हैं। और खास करके इस एस्पेक्ट के बारे में जो मैंने आज को आप, मैं आज आपके सामने जो मैंने डिस्कस किया, मैं आपको बता दूं कि अभी मैं तुरंत जो हूं बाहर से आया हूं और तुरंत मैं सोचा कि नहीं चलिए बच्चों को ब-, बहुत बच्चे प्रॉब्लम में होंगे या उनको दिक्कत हो रही होगी कि सर जो है फिर से जो है, अ, माने कि वीडियो उनका नहीं आ रहा है, तो that's why तुरंत अभी अभी मैं आके इन चीज़ों को मैंने आप लोग के सामने रखा है।
और इस चीज़ को आप ध्यान से समझिएगा, ये वीडियो मैं अभी छोटा ही बना रहा हूँ क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। इस कंसेप्ट को आप पहले समझ लीजिए, उसके बाद हम लोग अगले कंसेप्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद हमारी वीडियो को देखने के लिए। और अभी तक आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर एक एक क्लास का नोटिफिकेशन आपके पास मिलता रहे। चलिए, thank you.